नमस्कार दोस्तों and welcome to Gchills. जॉर्जिया मेलोनी का फोन कवर हुआ वायरल, उस पर लिखी बातें पढ़कर चौंक जाएँगे मोदी। अचानक आखिर क्यों अपने पति से अलग हो गई मेलोनी? अब मोदी के साथ मेलोनी की रोमांटिक तस्वीरें क्यों वायरल हो रही हैं? मोदी की महिला मित्र मेलोनी ने चीन को दिया जोरदार झटका। चीन ने अपने खतरनाक प्रोजेक्ट में कैसे फंसा लिया 140 देशों को? दोस्तों, इटली के प्रधानमंत्री और मोदी की प्रिय मित्र जॉर्जिया मेलोनी का फोन कवर इस वक्त बेहद तेजी से वायरल हो रहा है, लेकिन उस पर लिखा टेक्स्ट और भी ज्यादा सनसनी मचा रहा है। आखिर मेलोनी के फोन कवर पर ऐसा क्या लिखा था जिसे सभी जानना चाह रहे हैं? वीडियो में जानेंगे आगे। लेकिन आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि इटली ने कौन सा जोरदार झटका चीन को दे दिया है। इटली ने आधिकारिक तौर पर चीन का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव छोड़ दिया है। इस प्रोजेक्ट से बाहर निकलकर इटली खुद को एक बड़े जंजाल से बचा चुका है। 2019 में पहली बार इटली इस प्रोजेक्ट में शामिल हुआ था। मार्च 2024 में यह प्रोजेक्ट एक्सपायर होने वाला था। इटली ने इस अवधि में तीन महीने पहले ही चीन को नोटिस दे दिया। अगर इटली ऐसा नहीं करता तो प्रोजेक्ट ऑटोमेटिकली रिन्यू हो जाता। इटली जैसे बड़े देश की तरफ से ऐसी खबर सुनकर चीन का दिल टूट गया। माना जा रहा है कि अब इटली के बाद अन्य देश भी चीन का बीआरआई प्रोजेक्ट छोड़ सकते हैं, जिसकी शुरुआत इटली ने कर दी है। राइटर्स के मुताबिक चीनी सरकार को इटली सरकार की तरफ से एक लेटर दिया गया है। इस लेटर में चीन को 440 वोट का झटका देने वाले शब्द लिखे हुए हैं। इसमें बताया गया कि इटली बीआरआई समझौते को रिन्यू नहीं करेगा। इससे चीन इटली के रिश्तों पर असर नहीं पड़ेगा। 2021 आंकड़ों के अनुसार इटली और चीन के बीच बायलेटरल ट्रेड तकरीबन 45 बिलियन डॉलर का था। 10 सितंबर को नई दिल्ली में इटली की पीएम जॉर्जिया मेलोनी ने भी इटली और चीन के रिश्ते पर यही बात कही थी। उन्होंने कहा था कि इटली और चीन का रिश्ता सिर्फ बीआरआई तक सीमित नहीं है। बीआरआई से अलग होने से चीन के साथ हमारे संबंधों पर कोई असर नहीं पड़ेगा। आप सभी को बता दें कि दुनिया को अपनी गिरफ्त में करने के लिए जिनपिंग ने बीआरआई की घोषणा 2013 में की थी। अब तक करीब 140 देश इस मायाजाल की गिरफ्त में आ चुके हैं। चीन का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव यानी कि बीआरआई है, जिसे नया सिल्क रूट भी कहा जाता है। ये कई देशों का कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है। कई लोगों का मानना है कि इस प्रोजेक्ट के तहत चीन अपना एजेंडा चलाता है। बीआरआई के तहत रेल, सड़क और समुद्री मार्ग से एशिया, यूरोप, अफ्रीका के 70 देशों को जोड़ने का प्लान है। चीन हिंद महासागर या कहें कि भारत के करीबी देशों में बंदरगाह, नौसेना के अड्डे और निगरानी पोस्ट बनाना चाहता है। बीआरआई के जरिए चीन कई देशों को भारी भरकम कर्ज दे रहा है। चीन ने यूरोप में भी कई देशों को भारी भरकम कर्ज के जाल में फंसा रखा है। कर्ज ना लौटा पाने पर वो उनके बंदरगाहों पर कब्जा कर लेता है। बीआरआई किसी भी देश की तरफ से शुरू किया गया अब तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है, जिससे अब इटली बाहर हो चुका है। इटली की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी ने कोप 28 में पीएम मोदी के साथ एक सेल्फी खींची थी।
उन्होंने जब इसे अपने ट्विटर पर पोस्ट किया तो देखते ही देखते ये शेयर होने लगा। इस पर हजारों की संख्या में फनी और रोमांटिक मीम बनाए गए। लोगों के द्वारा ऐसे ऐसे वीडियो शेयर किए जा रहे हैं जिसमें एआई की मदद से पीएम मोदी की आवाज अपने हीरिए मेलोनी के लिए रोमांटिक गाने गा रहे हैं। कुछ ही समय में इस पर लाखों करोड़ों रिएक्शन आ गए, लेकिन इस दौरान उनके फोन कवर ने लोगों का अपनी ओर ध्यान खींचा। उनके फोन कवर पर चिंता को खत्म करने से जुड़ी कुछ बातें लिखी हुई हैं। उनके फोन कवर पर एक सकारात्मक राय, अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने की क्षमता और आत्मविश्वास को बढ़ाने वाले संदेश लिखे हैं। इस पर जो लिखा है उसे आप ध्यान से सुनिए। मेलोनी के फोन कवर पर लिखा है, मैं ही अपनी ताकत हूं और मेरी चिंता मुझे परिभाषित नहीं करती। ये लाइन अपने आप में बेहद ताकतवर स्टेटमेंट है। इसके अलावा कवर पर लिखा है कि मैं खुद को ब्रेक लेने की इजाजत देती हूं और मैं काफी हूं। इस मोटिवेशनल स्टेटमेंट पर हम आपकी राय जानना चाहेंगे, नीचे कमेंट में जरूर लिखें। मेलोनी के प्रवक्ता ने उनके कवर के बारे में जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि मेलोनी की सात साल की बेटी जिनरवा ने उन्हें यह फोन कवर दिया था। मेलोनी अक्टूबर में जिनरवा के पिता और अपने पति एंड्रिया गियाब्रूनो से अलग हो गई थी। उनकी एक रिकॉर्डिंग सामने आई थी जिसमें वो महिला सहकर्मी से अभद्र टिप्पणी कर रहे थे। पिछले सप्ताह संयुक्त अरब अमीरात में संयुक्त राष्ट्र के वार्षिक जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में भाग लेने के दौरान जॉर्जिया मेलोनी को भारतीय पीएम के बगल में खड़ा देखा गया था। तो दोस्तों, इस पूरी अपडेट और विश्लेषण पर आप अपनी राय नीचे कमेंट में लिखें। जल्द मिलते हैं एक और नई अपडेट के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप सभी तक नेक्स्ट वीडियो आसानी से पहुंच सके। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।